ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
हर चीज़ पे पैसे बढ़े, कर्मचारियों की तनख्वाह भी बढ़े हर साल दस बीस रुपए कुछ तो बढ़वा होती।
नहीं दिक्कत तो जब किसान को होगी था अभी भी इतना किसान के धोरा होगा हम कहाँ जागे।
जो कोई मोदी को गलत कह देगा तो यूँ मानना के जैसा शिव जी भगवान को गलत कह दिया हो।
अगर यही योगी जी ने यही करा तो आने वाले समय में जो है योगी जी देख लियो कितना बुरा समय होगा। यहाँ से पश्चिम uttar pradesh में से एक भी सीट नहीं निकाल पाऊंगे।
CCA में आपका स्वागत है। आज हम uttar pradesh के ज़िला shamli में हैं और ज़िला shamli के ये नगर पंचायत ailum के यहाँ खेत है और हमारे साथ खेत के मालिक है जो किसान है। uttar pradesh में अभी तक गन्ना मूल्य की बढ़ाने की अभी कोई घोषणा नहीं हुई है। जो गन्ना मूल्य नहीं बढ़ाया गया है उस पर किसान की क्या प्रतिक्रिया है, किसान को किस तरह की दिक्कत है और खेती में क्या दिक्कतें अभी तक है किसान को, उसको लेकर हम यहाँ के किसानों से बातचीत करेंगे और पता करेंगे कि किन समस्याओं से किसान अभी तक जूझ रहा है। जी नमस्कार जी, आ, क्या नाम आपका, क्या नाम?
मेरा नाम मनोज कुमार।
मनोज जी, अभी क्या स्थिति है खेती किसानी की, क्या स्थिति है आपके यहाँ क्षेत्र में?
खेती किसानी का बुरा हाल है, इसमें कोई बचत नहीं है।
अगर गन्ने मूल्य बढ़ाने की बात नहीं हो रही है, अभी योगी सरकार ने भी साफ कर दिया है कि भाई मूल्य नहीं बढ़ेगा इस साल, क्या क्या चीज़ें प्रभावित हो सकती है आपके हिसाब से, किसान मजदूर जो खेती से जुड़ा हुआ है?
इससे तो सभी प्रभावित होगा, जैसा किसान प्रभावित होगा तो मार्केट भी प्रभावित होगी। जब किसान पे पैसा नहीं होगा तो वो फिर सामान कहाँ से खरीद लेगा मार्केट में। इससे दुकानदार भी प्रभावित होगा, जो खेत का मजदूर है वो भी प्रभावित होगा, और जो किसान का उसमें जीडीपी में इसमें वो है कंट्रीब्यूशन, वो भी प्रभावित होगा। कोरोना टाइम पे खेती नहीं थम्या देश, क्या रहा था, कुछ भी नहीं रहा था, सब धंधे बंद हो गए थे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो एग्रीकल्चर से ही तो इकोनॉमी मेंटेन रही, और उससे जो शहर में सब भाग का ये लोग उन, उन्हें भी रोजगार मिला गाँव में आके।
एग्रीकल्चर से कहीं ना कहीं जीडीपी आई। लेकिन ये तो कह रहे हैं कि हम किसानों के लिए हम बहुत काम कर रहे हैं, बहुत सारी योजनाएं किसानों के लिए निकाल रहे हैं। अभी एक घोषणा हो रही है कि बिजली बिल माफ़ कर, कर दिया है किसानों का, इसको कैसे देखते हैं?
इनकी सभी योजना अडानी के लिए है, वो भी ओनली अडानी के लिए, और उद्योगपति नहीं आते उस कैटेगरी में भी। और किसानों के तो ये दुश्मन है शुरू से ही। हमारे बाप दादा पड़दादा कह रहे थे इनके बकाई मनाइयो, ये दुश्मन है, हमारे दुश्मन ही रह गए। जो कोई मोदी को गलत कह देगा तो यूँ मानना के जैसा शिव जी भगवान को गलत कह दिया हो, और गलत नहीं जो ठीक कह देगा, जो उससे सवाल पूछ लगा।
आपका क्या नाम?
धर्मेंद्र कुमार।
धर्मेंद्र भाई, एक बड़ी समस्या बार बार मैं देख रहा हूँ, सुनने में आती है, आवारा पशु की एक बड़ी समस्या है किसानों की, उसको आप कैसे देखते हैं? कोई बंदोबस्त है ऐसी समस्याओं का या नहीं?
भाई कुछ बंदोबस्त नहीं है, बस खाली अखबारों में निकल जा कह दे वहाँ गौशाला होगी, कुछ नहीं। किसान तो इस पशु के आवारा पशु तो, तो इतना परेशान है, इतना परेशान है। यहाँ थोड़ी तो ज़मीन है, एक एक दो दो बीघे गेहूँ बोवे, खेत बोवे, सब खा जा। बड़े बुजुर्ग है जो घर के खेत में आते हुए डरे, भाई उनका ये आवारा पशु मार देंदा है, बच्चे गाड़ू में सड़कों पे एक्सीडेंट वैसे होने का खतरा रहे, तो एक बहुत बड़ी समस्या है। कोई कुछ नहीं करता, बट खाली पेपर में कह दे कि हमने गौशाला बचा दी, पकड़ के ले जाके, कोई नहीं ले जाता पकड़ के।
अभी बजट पेश हुआ है किसानों के लिए, कुछ उसमें लगता है कि कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हुई है?
कुछ नहीं करा जी किसानों के लिए, तो क्या करा देख लो। जो कौन सी किसानों पे हमारी गन्ना बेल्ट है shamli क्षेत्र की, shamli का ये पश्चिम में ही गन्ना बेल्ट है जी। भाई ज़्यादा नहीं ज़्यादा नहीं जी, हर चीज़ पे पैसे बढ़े हैं, कर्मचारियों की तनख्वाह भी बढ़े हर साल दस बीस रुपये कुछ तो बढ़वा होती। हरियाणा प्रदेश है वहाँ से तीन सौ बहत्तर का है, पंजाब में तीन सौ बयासी है, प्रदेश भी लगते हुए भी है, तो यहाँ भी तो खर्चे हैं किसानों के, बढ़ना तो चाहिए था, कुछ नहीं बढ़ा रहे।
क्या दिक्कतें हो रही है किसान को?
दिक्कत ये हो रही है कि भुगतान की ये समस्या है।
भुगतान की भी समस्या है।
स्कूल वाले तो फीस टाइम पर ले बच्चों की। एक महीने में एक पर्ची का पेमेंट आया पंद्रह हजार रुपये का। पंद्रह हजार रुपये वो स्कूल के बच्चों की फीस देगा, घर का खर्चा चलावेगा या मजदूरों को देगा, क्या करेगा? कुछ नहीं कर पावे ना। तो सरकार तो जो है आंख मुंदे बैठी है। जो हकीकत जमीन पे उतर के देखो जब पता लगे ये जो है सरकारी आंकड़े वहाँ बैठ कर भिड़ा हुए हैं, ये इनसे नहीं बात बनने वाली। अगर यही योगी जी ने यही करा तो आने वाले समय में जो है योगी जी देख लियो कितना बुरा समय होगा। यहाँ से पश्चिम uttar pradesh में से एक भी सीट नहीं निकाल पाऊंगे। मैं भी जो है भाजपा का इतना पक्का समर्थक हूँ। मैं जब से मेरी वोट बनी ना, मैं आज तक किसी को वोट नहीं दी भाजपा पर। अब की बार मैं इतना खिलाफ हूँ, हद से ज़्यादा खिलाफ हूँ।
तो काम नहीं किया आपके नज़रिए से?
नहीं, हमारे नज़रिए से काम नहीं हुआ कुछ भी। मजदूर भी तो किसान के ऊपर ही निर्भर है। जब किसान किसान खुशहाल होगा तो मजदूर भी तो खुशहाल होगा। जुकर हमारे पास ये मजदूर लग रहे, अगर इन्हें दस रुपए की कहीं जरूरत पड़ेगी तो ये हमारे पास ही तो आएंगे, और जब हमारे पास पैसा नहीं होगा तो हम इन्हें क्या दे देंगे।
खेत में हमारे साथ कुछ महिलाएं भी है जो अ, किसानों के खेत में मजदूरी का काम करते हैं और इनसे हम पूछेंगे कि अ, क्या गन्ने का भाव अगर नहीं बढ़ा है तो इन पर भी क्या प्रभाव पड़ता है या नहीं। अ, जी क्या नाम आपका?
वकीला जी।
अच्छा वकीला जी, ये बताओ, जैसे आप अ, मजदूरी करते हो खेत में और गन्ने का भाव नहीं बढ़ा है तो आपकी मजदूरी पे ही फर्क पड़ता होगा भाई?
हाँ हम्म। हम्म। हाँ पढ़े। हाँ जी।
हम्म, तो घर में आप यही काम करते हैं खेती का ही?
हाँ।
हम्म, तो घर में कौन कौन है अभी? कोई है कमाने वाला किस तरह?
नहीं जी, वो एक लड़का है बाहर जा रहा जी वो, वो हाँ, वो भी करता नहीं, छोटा सा ही है, बाप गुजर गया था जी।
वो बाहर रहते हैं।
हाँ।
तो मजदूरी वगैरह पड़ जाती है यहाँ?
हाँ, बस नहीं है जे कर रहे मेहनत करें तो ऐसे ही पड़े।
बस मेहनत करा ऐसी पड़ा नहीं क्या पड़ा जब किसान को नहीं मजदूरी पड़ती तो कहना है तो गोला ले जा और बस पंद्रह रुपए पूरी दे दे, मेहनत है अपनी।
हाँ तो, तो फिर तो हमें क्या पड़ेगी हम हाँ अपनी मेहनत है।
इब किसान भी तो जी भी देगा जिब से कुछ गन्ने का भाव पावेगा।
जब ही गन्ने का बाप आवेगा।
लेकिन किसान का तो भुगतान ही नहीं हो रहा है, तो
हाँ।
हाँ।
आप, आपके ही पैसे रुक जाते होंगे।
हम हाँ।
हाँ हमारे भी रुक जा जी, अगले का पेमेंट नहीं होता तो कैसे देगा हमें पैसे?
पेमेंट नहीं होता हमें ही कहाँ था देगा जी, है कि नहीं?
बता मैं क्या कर देगा ये नुगा चार दिन में आठ दिन में या पिछली साल का इबकी साल देगा पेमेंट, इबकी साल का उस साल देगा पेमेंट, नु देवा नु रोक को रखा है सरकार।
पाँच दिन में आठ दिन में। हाँ देगा। हाँ जी हाँ जी।
नहीं दिक्कत तो जब किसान को होगी था हम अभी इतना किसान के धोरा होगा तो हम कहाँ जागे बताओ जी।
कहाँ जाएंगे? जो किसान का आवेगा तो हमें भी मिलेगा।
ये हमारे धोरा क्या खेती है, हम तो मजदूर आदमी आज इन्होंने बुला ली, इन्होंने बुला किसी और ने बुला लिया, हम तो मजदूर है, वहाँ करेंगे यहाँ नहीं करा कहीं और करेंगे।
तो किसी और न बुलाए, मजदूर होंगे यहाँ नहीं करेंगे, जहाँ करेंगे वहाँ लेंगे, अक नहीं जी?
हाँ यही है।
बस तो
लेकिन गन्ने का भाव बढ़ता तो आपकी मजदूरी बढ़ती।
मजदूरी भी बढ़ती।
हाँ मजदूरी बढ़ती नहीं है।
हाँ
चलिए, हम अभी एलम के, एलम गांव के खेतों में थे। हमने यहाँ किसानों से भी बात की और जो मजदूरी करती है उन महिलाओं से भी बात की और जानने की कोशिश की कि अगर गन्ने का भाव बढ़ता तो इनका मानना है कि हमारी मजदूरी भी बढ़ जाती।
हाँ।
हाँ।
तो कहीं ना कहीं सरकार को गन्ने के भाव को लेकर बात सोचनी चाहिए, इनका ये मानना है। जुड़े रहे CCA से, uttar pradesh तक आपको खबरें आती रहेगी। धन्यवाद।